रात को जब हम सोते हैं, तो यही सोचकर हम सोते हैं कि हमारी नीन बहुत अच्छी होगी और सुबह हम बिल्कुल आराम से अपने टाइम पर उठेंगे. मनुश्या रात को अगर अच्छी नीन लेता है, तो उसका शरीर हल्दी रहता है, और एनरजी बनी रहती है, शरीर की जो पोजिटिविटी है, वो बरकरार रहती है. लेकिन क्या हो, अगर हमारी नीन रात को एक विशेश टाइम के दवरान खुलने लग जाए, क्या होता है अगर आप रात को सोने गए ओर, रात को एक खास टाइम पर जाकर आपकी नीन तूट जाती है, और ऐसा एक आध बार नहीं, जब आपके साथ लगातार होने लगे, तो इसे नजर अंदाज नहीं करना चाहिए. अगर रात को बार बार आपकी नीन एक खास टाइम पर खुल रही है, तो इसका मतलब है, आपकी लाइफ में कुछ ना कुछ बहुत बड़ा होने वाला है. वो आपके साथ पोजिटिव भी हो सकता है, वो नेगटिव भी हो सकता है. वो डिपैंड करता है कि आपकी नीन रात को किश टाइम पर खुल रही है, किस विशेश टाइम के दुरान रात को आप बार बार जान रही है, वो टाइम बताएगा कि आपकी लाइफ में क्या बदलाव आने वाला है बहुत सारे भगतों ने कमेंट करके हमसे पूछा था गुरु जी हमारे साथ पिछले काफी दिनों से ऐसा हो रहा है कि एक खास टाइम पर जाकर हमारी नीद खुल रही है और उसके बाद दोबारा नीद भी नहीं आती बहुत सारे भगत चिंता में होते हैं कि गुरु जी हमारे साथ ऐसा क्यों हो रहा है और ये लगातार हमारे साथ हो रहा है तो प्यारे दर्शकों आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपकी नीद रात को एक से दो बजे के बीच में खुल रही है तो इसका क्या कारण होता है आपकी लाइफ के उपर इसका क्या असर होता है और आपके आने वाले फ्यूचर में आपको इसके किस तरह के रिजर्ट मिलेंगे बहुत इंपोर्टेंट आज का एपिसोड होने वाला है एपिसोड को आपने पूरा देखना है ताकि कोई भी इंपोर्टेंट इंफोर्मेशन आपसे मिस ना हो सके तो चलिए शंकर भगवार को प्रणाम करते हुए आज की एपिसोड को स्टार्ट करते हैं ओम्त्रियंबकं व्यजामहे सुगन्धिंपुष्टे वर्धनम् उर्वारुकमिवबंधनां मृत्योरमोक्षे यमाम्रियतात् वोद्यशंकर भगवाने की जय हर हर महादे नमश्कार सुस्वाक्तम आहा मैं पंडिक निति शास्त्री आप सभी भक्तों का आज के एपिसोड पर हार्दिक स्वाद करता हूँ आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ होंगे मस्थ होंगे और भगवान भोले नाथ की क्रिपा आप सभी के उपर बनी रहे जैसा कि आपने एपिसोड के टीजर में देखा है कि क्या आपकी नीद रात को एक से दो बजे के बीच में तो नहीं खुलती तो हो जाईए सावधार जी हाँ अगर इस टाइम के दुरान रात को बार-बार आपकी मीद खुल रही है तो आपकी लाइफ में बहुत बड़ा कुछ बहुत जल्दी होने वाला है एक से दो बजे का रात का जो एक टाइम पिरियड होता है ये बहुत एक खास टाइम पिरियड होता है एक ऐसा टाइम पिरियड होता है इस टाइम के दुरान नीद का खुलना आपके लिए कई माईनों में बहुत जरूरी है जानना बहुत आपके लिए आपकी life के उपर इसका बहुत बड़ा असर हो सकता है अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है तो आप समझ जाइए आपकी life में कुछ बॉड़ा होने वाला है वो क्या है आगी मैं आपको बताने वाला हूँ दिहान से एक एक बात को सुनना है, जल्ट बाजी नहीं करनी है, अन्य था, बहुत बड़ी, बहुत महत्पूर्ण जानकारी आपसे मिस हो सकती है, एपिसोड शेयर जरूर करें, ताकि जादा से जादा भत्तों तक महत्पूर्ण जानकारी पहुच सके, तो प्यारे बंधू ज़नों, रात को एक से दो बजे के बीच में अगर आपकी नीद खुल रही है तो इसका मतलब है कि आप अपनी रियल लाइफ में किसी बात को लेकर बहुत ज़्यादा परिशान है लगातार इस टाइम के दुरान अगर आपकी नीद टूट रही है आपको परिवार की हो सकती है, रिश्टेदारी की हो सकती है, आपकी कोई पर्सनल हो सकती है, पैसों से जुड़ी हुई कोई चीज हो सकती है कोई न कोई टेंशन आपको ऐसी सतार ही है जो हर टाइम आपका पीछा कर रही है आपके माइंड में बहुत जाना चिंता घर कर रही है जिसके कारण लगातार एक से दो बजे के बीच में आपकी नीद तूट रही है यह सबसे बड़ा पहला और सबसे मुख्य कारण है दूसरा कारण अगर आपकी नीद राप को एक से दो बजे के बीच में हर रोज खुल रही है मालनी ये एक दिन छोड़के फिर खुल गई फिर एक दिन छोड़के फिर खुल गई ऐसे लगातार अगर आपके साथ ये हो रहा है तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं आप गुसा आपका काबू से बाहर हो रहा है आपकी रियल लाइफ में कहीं ना कहीं आपके उपर गुसा हावी हो गया है आप अपने हर काम को मतलब डिश्टर्ब पा रहे हैं आपका हर काम कहीं ना कहीं ना तो बन नहीं रहा है या आपके काम में कोई अडचन है आपके या शत्रों की वजह से हो सकती है जिसके कारण कहीं ना कहीं आपका जो गुसा है वो दिन प्रती दिन बढ़ता जा रहा है जिसके कारण लगाता आपकी एक से दो बज़े के बीच में आप खुल रही है तीसरा सबसे बड़ा मुख्यकारण अगर आपके उपर कोई बुरी नजर रह रहा है या कोई किया कराया का दोशा रहा है तब भी आपकी जो नीन है एक से दो बजे के बीच में खुलनी शुरू हो जाती है ये सब बातें आपको बताती है कि आपकी लाइफ पर इसका किस तरह का असर पड़ रहा है तो अगर आज का एपिसोड आपको अच्छा लगा है इसे लाइफ और शेर जरूर करेंगे आज के लिए बस इतना ही जैमाता की